ये तो फिर वाई हो गया शशी देखो तो मैं इतनी देर से इस बड़े डबे की गोनिया इस छोटे डबे में डार रहा हूं लेकिन ये बड़ा डपा तो भर रहा है और ये छोटा डपा नहीं भर रहा है लाईए भी ये मैं कोचिश करके देखती हूं देखो ये तो वही है देखने में तो ये डबबा ज़्यादा बड़ा लग रहा है और ये डबबा छोटा लग रहा है लेकिन सामान इसमें ज़्यादा आएगा कोई चक्कर जरूर है अरे भाई कौन से चक्कर की बात हो रही है जरा मैं भी तो सुनू अच्छा वा भाईया आप आगए हम लोग का तो दिमागी चक्रा गया है क्यों हम इतनी देर से इस बड़े डिबबे का समान इस छोटे डिबबे में डाल रहे है पर ये छोटा डिबबा तो आधा ही रह रहा है बस इतनी सी बात मैं भी कहूं ऐसा कौन आगया जिसमें मेरे प्यारे से बच्चों को इतना परेशान कर दिया दरसल ये जो तुम कर रहे हो इसके पीछे एक गड़त का सिध्धान्त है इस सिध्धान्त को हम लोग थोड़ा विस्तार से चर्चा करते हैं कुछ मैं प्रश्ण पूछूंगा उसके जवाब देना पहले अच्छा मुझे ये बताओ कि ये कौन सी आकरती है भाईया ये तो आयत है हाँ बिल्कुल सही कहा ये आयत है अच्छा अब मुझे बताओ ये कौन सी आकरती है भाईया ये तो त्रिभुज है हाँ ये बिल्कुल त्रिभुजी है अब मैं तुमसे एक और आकरती पूछता हूँ मुझको बताना वो कौन सी है ये कौन सी आकरती है मुझे बताओ जरा भाईया ये तो कुछ पाइप जैसी लग रही है बिल्कुल सही ये पाइप जैसी ही है इस आकरती को हम लोग कहते हैं अच्छा ये देखो मैंने दुबारा से इस गोले को खोल दिया थीक है अब ये दुबारा कैसी होगी आकरती ये तो फिर से आयत हो गया हाँ ये फिर से आयत हो गया अब मैं तुमसे पूछूं कि इस आयत का छेतरफल क्या होगा तुम लोगों तो पता ही होगा क्या होता है आयत छेतरफल तुम बताओ आयत की लंबाई को उसकी चौड़ाई से गुणा कर देंगे होगा कहीं हमारे हिसाब से तो नहीं होना चाहिए क्योंकि वह ही जो उसकी लंबाई थी वो उसकी परिधी हो गई और जो उसकी चोड़ाई थी वो उचाई हो गई तो यदि हमसे कोई लम व्रत्तिय बेलन का वक्क प्रस्थ पूछे, वक्क प्रस्थ मतलब बाहर का भाग पूछे, तो हम लोगों को उसके आधार की परिधी, मतलब ये जो आधार की परिधी क्या होगी? ये व्रत्त है, व्रत्त की परिधी होगी, तो आधार की परिधी को उस की उचाई से गुणा कर देने पर हम लोगों को लंब रत्ती बेलन की का वक्क प्रस्त ज्याद हो जाएगा ठीक है अच्छा आओ इसको हम लोग ब्लैक बोर्ड पर ठीक से समझते हैं आओ वक्क प्रस्त बराबर आधार की परिधी गुणे गुणे उचाई ठीक है लंब रत्ती बेलन का वक्क प्रस्त बराबर आधार की परिधी गुणे उचाई ठीक है अच्छा आधार की परिधी माने आधार उसका कैसा था व्रत्त की तरह था तो जो व्रत्त की तरह था तो व्रत्त की परिधी कितनी होती है तुमको पता है इधार रावत तो यहां पर हम लोग लिखते हैं वक्त प्रस्थ बराबर दो गुणे पाई गुणे त्रिज्या त्रिज्या ठीक है और यह हो गया उसकी परिधी अगर अब हम लोग इसकी उचाई को यदी थोड़ा सा इधर देखो आओ ज़रा यहां से देख़ा ठीक से तो अगर इसमें यदी हम लोग उचाई को गुणा कर दें तो हम लोगों को पूरा वक्त प्रस्थ घ्याद हो थीक है उंचाई का हम लोग ने गुना कर दिया इसमे अब हम लोग इसको संकेतों में ऐसे लिख लेते हैं दो तो दो हो गया ठीक है पाई को चिन होता है इस प्रकार से पाई को हम लोग ने पाई कर लिया गुणे त्रिज्या को हम लोग R लिख लेते हैं और उचाई को H लिख लेते हैं तो ये इसका सूत्र हो जाता है दो पाई आर आर एच और एच यदि हमसे कोई पूछे लम वरत्ति ये बेलन का वक्ष प्रस्थ तो हम लोग बताएंगे दो पाई आर एच ठीक है अच्छा अब हम लोग से कोई अगर पूछते कि संपूर्ण प्रस्थ क्या होता है संपूर्ण प्रस्थ माने जो हम लोगों ने अभी बेलन बनाया था एक गोला इसमें अगर इसमें अगर उपर भी धकन लगा दिया जाए और नीचे भी चारों तरफ से बंद हो है न तो इसको हम लोग कहते है संपूर्ण प्रस्थ अगर संपूर्ण प्रस्थ हम से पूछा जाए तो हम लोग जो वक प्रस्थ होगा वक प्रस्थ में उसके आधार का छेत्रफल आधार माने नीचे वाले भाग का छेत्रफल और उसकी शिखर का छेत्रफल दोनों को उसके शि संपूंप्रस्थ बराबर हम लोग यह लिखेंगे वक्प्रस्थ धन आधार का इधर आगे लिख लेते हम लोग वहाँ जगह नहीं है ना अधार का छेत्रफल धन शिखर का छेत्रफल शिखर का छेत्रफल ठीक है अच्छा वक्प्रस्थ तो यह हो गया हम लोग जानते हैं चलो दूसरा पेज लगा लें जरा देखो यह हम लोग ट्यार थे यह इसका वक्प्रस्थ प्लस आधार का छेत्रफल प्लस शिखर का छेत्रफल इसके वक्प्रस्थ को हम लुग लिखते हैं बराबर दो पाई आर एच यह ताई अब धन अच्छा यह इसका जो छेत्रफल होगा वो व्रत्त का चेत्रफल होगा व्रत्त का छेत्रफल कितना होता तूम बताओ साची पाई गुणे त्रिज्या का वर्ग और उसका जो होगा दूसरा शिखर का छेत्पल वह भी व्रत्य होगा तो वह भी हम लोग वही हो जाएगा तो यह भी हम लोग धान लिख लेते हैं जोड़ेंगे आगे पाइल गुने त्रिज्या का वर्ग इसको हम लोग वही ऐसे लिख लेते हैं दो पाइल और एच यह तो हो गया वही वक प्रस्थ अब इसको लिख लेते हैं प्लस पाई गुने त्रिज्या का वर्ग लिख लेते हैं हम लोग यहां त्रिज्या का वर्ग धन पाई गुने त्रिज्या का वर्ग अब देखो पाई गुने त्रिज्या का वर्ग यहां भी है π गुड़े त्रिज्या का वर्ग यहां भी है तो यह हो गया 2π त्रिज्या का वर्ग हो जाएगा ठीक है तो इसको हम लोग लिख लेते हैं यह शुरू से 2π आर H प्लस 2 π आर का वर्ग ठीक है अब इसमें देखो इसको बताओ कि इन दोलों में कुछ समान दिख रहा है क्या क्या दिख रहा है हमको बताओ हम लिखते जाएँ इदर 2 2 5 5 8 ठीक है अब बचा क्या क्या इधर बचा इधर बचा उचाई बची H धन इधर 1 2 थे यहां वर्ग था तो 1 यहां पर त्रिज्या बच गई तो यहां R तो यदि हमसे कोई लंवरत्ती बेलन का संपूर्ण प्रस्थ पूछे तो उसका सूत्र होगा ये क्या होगा 2 2 5 3 और ब्रैकेट में उचाई धन 3 ये हो गया संपूर्ण प्रस्थ क्यों उस समझ में आगी बाद जी मैं जान गई हूँ कि व्रत्त की परिदी को यदि उचाई से गुणा कर दे तो उस बेलन का व्रक व्रक प्रस्था जा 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 बिल्कुल सही अगर व्रत्त की परिदी को उचाई से गुणा कर दे तो बेलन का वक्ष प्रस्थ आयाता है भाईया पर हमारा अभी तक डिब्बे वाला सवाल तो सुझाई नहीं है अरे रूप जाओ इतना परिशान मत हो अब मैं उसी सवाल पर ही आ रहा हूँ देखो अभी हम लोगों ने वक्ष प्रस्थ पढ़ा और संपून प्रस्थ पढ़ा अब हम लोग इसके आयतन पढ़ाते हैं जो बेलन है जैसे यह तुम्हारा डिब्बा था इसके अंदर जितनी भी चीज आएगी और कितनी आएगी तो इसको हम लोग आयतन कहेंगे उचाई अधार का छेतन फ़ल अभी मैंने पहले बदाया कितना होगा बताऊ आयतन बराबर इधन अभाई whole the जन्यौर त्रिज्या का वर्द ठीक है और इसमें यदि हम लोग उचाई का गुणा कर दें तो हम लोगों को पूरा आयतन मिल जाएगा तो अब गुणे हम लोग उचाई को भी इसमें जोड लेते हैं उचाई ठीक है तो ये छेत्रफल का सूत्र हो गया अगर हम लोगों से लंव्रत्ती बेलन का कोई आयतन पूछे तो हम लोगों का हो जाएगा पाई आर क्वाय एच ठीक है अब मैं तुम्हारे उस डिब्बे व की त्रिज्या अधिक है तो उसका आयतन भी अधिक होगा जिस प्रकार से इस डिब्बे में है देखो इस डिब्बे की त्रिज्या हम लोग देखते हैं इसकी त्रिज्या उस डिब्बे की त्रिज्या की अपेक्षा अधिक है तो इसलिए इसका आयतन भी अधिक होगा अच सेंटीमीटर है ठीक है और उसकी उचाई साथ सेंटीमीटर है तो हम लोग चलो उसी सूत्रों में रखते हैं सूत्र बताना मेरे को क्या है पाई गुले त्रिज्या का वर्ग गुले उचाई ठीक है अब इसको पाई का मान तुम लोगों ने पुरानी कख्षाओं में भी पड़ा होगा 22 बटे 7 होता है कितना होता है 22 बटे 7 गुले अब यह त्रिज्या यहां पर दिए त्रिज्या मैंने बताई थी उसकी त्रिज्या अधिक थी 10 सेंटीमीटर ठीक अब यह वर्ग दिया हुआ है तो वर्ग लिख दिया गुले यहां उचाई कितनी बताई थी 7 उचाई 7 सेंटीमीटर बताई थी तो यह 7 सेंटीमीटर हुग गई अब इसको और हलग करते हैं चलो हम लोग 22 बटे 7 घुने 10 अब 7 ठीक है देखो अंश में भी 7 है हर में भी 7 है तो यह 7 7 हम लोग काट देते ठीक है अब 6 बचा 22 गुणे 10 गुणे 10 तो ये हो गया 10 गुणे 10 कितना हो गया 100 और 22 200 बिल्कुल ठीक बताया तुम्हारी गड़े तेज है 2200 गन सेंटी मीटर अच्छा जो वकप्रस्थ होता है वो वर्ग सेंटी मीटर में निकाला जाता है और जो आयतन होता है वो गन सेंटी मीटर में निकाला जाता है